दोस्तों, आज के पेपर में फिर से जानकारी आई है एग्जाम को लेकर भी, और कितने स्टूडेंट एक शिफ्ट में एग्जाम देंगे, कहां कहां पर सेंटर और बन सकते हैं। और इसमें मेरी अपनी कोई राय नहीं है, जो पेपर में जानकारी आई है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। कहीं आप ये बोले सर एग्ज़ाम तब होगा, होगा नहीं होगा, किस महीने में होगा, इसमें मेरी अपनी कोई पर्सनल जानकारी नहीं है, पेपर के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ भाई। आपका मन करे तो वीडियो देखे, वरना भाई आपकी मर्जी है। बाकी मेरा काम है कि आप यानी कि डीमोटिवेट ना हो, मेरा उद्देश्य बस यही है कि आपको एक प्रकार से गाइड करता रहूँ और आप किताब के प्रति लगे रहें और अपना एग्जाम क्रैक करने के लिए सोचें भाई, ठीक है। और कुछ तो ऐसे हैं जिनको जानकारी अच्छी लगेगी, कुछ ऐसे हैं जो इस पर पर्सनल कमेंट भी करेंगे उल्टी सीधी, भाई उनके संस्कार है, मर्जी है उनकी, जो मन करे वो करें। और एग्जाम जब होगा हो जाएगा भाई। बाकी मैं तो न्यूज़ दे रहा हूँ, अगर अच्छी लगे तो अच्छी बात है, नहीं लगे तो कोई बात नहीं भाई, ठीक है। अब यूनिवर्सिटीज में भी सीटी परीक्षा करवाने की तैयारी है भाई, ठीक है ना। अब यूनिवर्सिटी में भी आपका CET EXAM की जो तैयारी है भाई, ठीक है ना, CET EXAM करवाने की तैयारी है। एनटीए ने 22 जिलों में 2400 सेंटर बनाने को कहा था, लेकिन अब मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ, यानी कि जो सरकार चाहती है कि ये कम शिफ्टों में एग्जाम हो भाई, सरकार ये चाहती है कम शिफ्टों में एग्जाम हो, तो यूनिवर्सिटी में भी अब आपके एग्जाम सेंटर बनेंगे। और ऐसा सेंटर बनाने से यहाँ पर एक शिफ्ट में 4 लाख आवेदक एक साथ परीक्षा दे सकते हैं। यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है कितने स्टूडेंट एक साथ परीक्षा दे सकते हैं, 4 लाख स्टूडेंट एक साथ परीक्षा दे सकते हैं। और आज के पेपर में भी जानकारी यही है कि 11 लाख से अधिक जो स्टूडेंट उन्होंने आवेदन किया है और कल इसकी भाई आखिरी तारीख है, ठीक है। और यहाँ पर दर्शाया गया है कि फिर से दर्शाया गया है कि यह एग्जाम अगस्त में होना भाई, देख लें, इसमें मेरी अपनी कोई पर्सनल राय नहीं है, कहीं सर आप तो अब भी अगस्त बता रहे हैं और पेपर सितंबर में होगा, अक्टूबर में होगा, भाई इसमें मुझे कोई कुछ भी नहीं पता, मैं क्लियर कह रहा हूँ भाई अब, ठीक है ना। क्योंकि जितने भी आंकड़े हमने बताए थे वो सारे एक प्रकार से Hssc जब मन करे बदल देता है, कोई इसका पता नहीं कब धमाका कर दे, कब क्या कर दे भाई, ठीक है। बस जानकारी है, शेयर कर रहा हूं और करता रहूंगा आपके साथ, ठीक है। बाकी इतना कहूंगा कि पढ़ाई करनी ना छोड़ें, बिल्कुल पढ़ाई करते रहें और आगे बढ़ते रहें और एक दिन पक्का सिलेक्शन होगा। तो ये जानकारी थी, एक शिफ्ट में चार यानी कि यानी कि एक शिफ्ट में 4 लाख बच्चे पेपर दे सकते हैं, यूनिवर्सिटी में सेंटर बनेंगे, टोटल ये डिमांड करी गई भाई इतने एग्जाम सेंटर बने, ठीक है। और इसमें डेट भी दर्शाई गई है कब आपका पेपर होगा भाई, ठीक है। तो बस इतना ही कह सकता हूँ भाई। और 5 दिनों तक फीस यानी कि इनके आवेदन जो प्रक्रिया कल बंद हो जाएगी, 5 दिन तक इसकी फीस वगैरह आप जमा करवा सकते हैं। और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।